यहाँ विकास नहीं, जातिगत समीकरण की होती है बात। भाजपा का प्लान, हारी हुई सीटों को जीतने की है तैयारी। गाजीपुर में लोकसभा से लेकर विधानसभा तक नहीं खुला खाता। आगामी लोकसभा चुनाव एनडीए बनाम आईएनडीए गठबंधन इंडिया का होने जा रहा है, लेकिन उसके पहले प्रदेश के अन्य राज्यों में हो रहे चुनाव पर अभी चुनावी युद्ध होगा। उसके बाद यह माना जा रहा है कि लोकसभा चुनाव पर फोकस होगा। वैसे भाजपा पिछले लोकसभा में हारी हुई सीटों को जीतना चाहती है। यहाँ से कौन बेहतर चेहरा होगा उस पर उसका पूरा फोकस कर रही है। पूर्वांचल का गाजीपुर सीट 2019 के चुनाव में भाजपा हार गई थी, जबकि उस समय के सांसद और रेल मंत्री मनोज सिन्हा रेल जगत में बेहतर विकास करके एक पहचान बनाई थी। उसके बाद भी वहाँ की जनता ने उन्हें दोबारा मौका नहीं दिया। यह भी माना जा सकता है कि गाजीपुर रेल जगत के विकास पर जातिवाद भारी पड़ा। लोकसभा क्षेत्र के अंतर्गत पड़ने वाली विधानसभाओं पर यदि गौर करें तो गाजीपुर, जखनिया, जमनिया, सैदपुर व जंगीपुर है। इन विधानसभाओं में सपा व सुभासपा के विधायक निर्वाचित हुए हैं, जबकि इसके पहले 2019 के लोकसभा चुनाव में सपा और बसपा गठबंधन से अफजाल अंसारी ने चुनाव जीतकर यह सत्ता को यह एहसास करा दिया कि यहाँ विकास नहीं बल्कि जातिगत समीकरण की बात होती है। इसके पीछे जातिगत समीकरण खासतौर पर ओबीसी, दलित और अल्पसंख्यक इन जातियों का वोट अफजाल के पक्ष में ज्यादा रहा। इसके कारण सांसद व रेल मंत्री मनोज सिन्हा को हार का मुंह देखना पड़ा। आगामी लोकसभा चुनाव में गाजीपुर लोकसभा सीट से भाजपा का चेहरा कौन होगा यह बताना जल्दीबाजी होगा, लेकिन माना जा सकता है कि भाजपा ओबीसी के उम्मीदवार पर ज्यादा फोकस करेंगी। हालांकि यह खबर पुष्टि नहीं करती है, लेकिन राजनीतिक गलियारों में इसकी चर्चा जरूर चल रही है, क्योंकि यहाँ पिछड़े दलित व अल्पसंख्यक समाज के मतदाताओं की संख्या अधिक बताई जाती है। गाजीपुर लोकसभा सीट का सर्वे में भाजपा की क्या रिपोर्ट है, ये तो पार्टी के हाई कमान ही जान सकते हैं, लेकिन कयास यह लगाया जा रहा है कि भाजपा इस सीट को जीतने के लिए विशेष चेहरा मैदान में उतारेगी। कब होगा लोकसभा चुनाव? आगामी लोकसभा चुनाव कब होगा, इसको लेकर राजनीतिक गलियारों में चर्चा का विषय बना हुआ है। वैसे कुछ लोगों का यह कहना है कि मई 2024 से पहले लोकसभा चुनाव होंगे, यानी यह अनुमान लगाया जा सकता है कि मार्च और मई के बीच लोकसभा चुनाव हो सकते हैं, क्योंकि ताबड़तोड़ रैली, जनसंपर्क, बड़े-बड़े आयोजन जमकर हो रहे हैं और भाजपा का पूरा फोकस लोकसभा चुनाव पर है। ऐसे में कयास लगाया जा सकता है कि लोकसभा चुनाव का बिगुल बहुत जल्द बजने वाला है।